Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम को, संरच-, संरचनात्मक समायोजन कार्यक्रम को। दोनों ही लैंग्वेज में हम इसे डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम क्या है कि ये इसमें लोन्स हैं, ठीक है, एक, एक तरीके के स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट लोन भी हम इसे कह सकते हैं जो आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक प्रोवाइड करते हैं उन कंट्रीज़ को जो क्या एक्सपीरियंस कर रहे हैं इकोनॉमिक क्राइसिस, मतलब आर्थिक संकट जो है एक्सपीरियंस कर रहे हैं। तो इन, इसका, इनका पर्पस क्या है कि जो ये कंट्रीज़ हैं भाई जो ये आर्थिक संकट से जूझ रही हैं उनका इकोनॉमिक स्ट्रक्चर को इम्प्रूव करना, ठीक है, उनका जो अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता है उसको इम्प्रूव करना, उनके बैलेंस ऑफ ट्रेड को रिस्टोर करना। तो आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक जो हैं वो जो बोरिंग कंट्रीज़ हैं उनसे क्या कहती हैं कि वो कुछ सर्टेन पॉलिसीज़ इम्प्लीमेंट करें नए लोन लेने के लिए, और जो ये पॉलिसीज़ होनी चाहिए वो किसके, अ, मतलब सेंटर्ड होनी चाहिए, प्राइवेटाइजेशन इंक्रीज़ करें, ठीक है, लिबरलाइज करें ट्रेड को और फॉरेन इन्वेस्टमेंट को, ठीक है, ये सब चीज़ें जो इंक्रीज़ करना है, ठीक है, और जो ब-, गवर्नमेंट का डेफिसिट है, गवर्नमेंट का ड-, घाटा है उसको ठीक करना है। अ, एस ए एल के, अ, जो है हमारा स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम ये लोन है, इनके तीन गोल हैं। इंक्रीजिंग इकोनॉमिक ग्रोथ, देशों की जो लोन ले रहे हैं कंट्रीज़ उनकी इकोनॉमिक ग्रोथ को इंक्रीज़ करना, उनके बीओपी के जो डेफिसिट है उसको करेक्ट करना और पॉवर्टी को एलिवेट करना। तो एसएपी जो है वो क्रिएट किए गए थे गोल के साथ कि रि-, जो बोरोइंग कंट्री है उनका फ-, फिस्कल इम्बैलेंस को और, अ, क्या करना है, रिड्यूस करना। फिस्कल इम्बैलेंस क्या होता है, अ, आपको MEC 06 में इसकी प्ले-, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा फिस्कल इम्बैलेंस, मैंने उसमें वहाँ समझाया हुआ है। And, uh, fiscal imbalance in the short and medium term, ठीक है, फिस्कल इम्बैलेंस को ग-, रिड्यूस करना शॉर्ट और मीडियम टर्म में, ठीक है, जिससे जो ग्रोथ है इकोनॉमी की वो क्या हो, लॉन्ग टर्म हो। By reducing the implementation of free market program and policy, और क्या इम्प्लीमेंट करना, क्या, क्या करना कि जो मार्केट है फ्री मार्केट हो, फ्री मार्केट प्रोग्राम और पॉलिसीज लॉन्च करना, ठीक है, इम्प्लीमेंट करना। एस और S A P are supposedly intended to balance the government, और एस ए पी जो है वो क्या, वो क्या कहते हैं कि जो गवर्नमेंट का बजट है, ठीक है, उसका, उसका किस तरफ है कि क्या देखना कि बैलेंस ऑफ पेमेंट है, ठीक है, सॉरी जो बजट है उसको ठीक करना, रिड्यूस करना इन्फ्लेशन को, इकोनॉमिक ग्रोथ को स्टिमुलेट करना, liberalisation of trade, privatisation, reduction of barrier to foreign capital, ठीक है, वही कि एफडीआई को इन्वाइट करना। तो, अ, डायरेक्ट ना बोल के, ठीक है, यहाँ थोड़ा इनडायरेक्ट वे में बोल दिया। Would allow for increase investment production, वही कि इससे क्या होगा, प्रोडक्शन बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, ट्रेड बढ़ेगा, तो जो इकॉनमी है वो बूस्ट करेगी। Country that fail to enact the programme may be subject to serve fiscal discipline. तो जो कंट्रीज जो होती हैं और जो कंट्रीज़ इन पॉलिसीज़ को, इन प्रोग्राम को इनैक्ट करने में क्या रहती हैं, फेल हो जाती हैं, तो वो फिस्कल डिसिप्लिन क्या करती हैं, फेस करती हैं, ठीक है। Critics argue that the financial threats to poor country amount to blackmail and that poor nation have no choice but to comply. तो यहाँ पे क्या बोलते हैं ये आलोचक जो कहते हैं गरीब देशों को वित्तीय खतरे ब्लैकमेल करने के समान है कि भाई जो वित्तीय खतरा है वो क्या है उनके ऊपर एक तरीके से ब्लैकमेल करने का, उनको एक तरीके से ब्लैकमेल किया जा रहा है और गरीब देशों के पास पालन करने के अलावा कोई विकल्प नहीं होता कि भाई उनके पास कोई नहीं है तो उनको लोन लेना ही पड़ेगा, ठीक है। और उनको फिर यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि ब्लैकमेल किया जा रहा है, ठीक है, फाइनेंशियल थ्रेट्स के through. Structural adjustment loan are mainly distributed to developing country. Structural adjustment जो लोन्स हैं, ठीक है, वो अधिकतर डेवलपिंग कंट्रीज ही लेंगी, जाहिर सी बात है। लोकेटेड जो कहाँ पे लोकेटेड है, ईस्ट और साउथ एशिया में, ठीक है, लेटिन अमेरिका में, अफ्रीका में, इंक्लूडिंग कोलंबिया, मैक्सिको, तो ये कंट्रीज़ के नाम है, ये आप लोग लर्न कर लेना। तो हम 2018 से बात करें तो इंडिया जो है वो लार्जेस्ट रिसिपिएंट बना है स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम का लोन का 1990 से। Such loan can not be spend, और जो ये लोन है हेल्थ डेवलपमेंट और एजुकेशन प्रोग्राम पे नहीं होते। जो जो लार्जेस्ट इसमें गया है वो बैंकिंग सेक्टर में गया है और स्वच्छ भारत जो मिशन था उसमें गया है। तो अमाउंट आपके सामने लिखी हुई है, आप देख सकते हैं। नहीं लर्न हो तो लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, डेटा गलत नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। तो इस वीडियो में इतना ही, बाकी आप इसके बारे में और डिटेल में पढ़ना चाहते हो विकीपीडिया में मिल जाएगा, लेकिन ये शॉर्ट नोट में आया है तो इतना काफ़ी है। बाकी अगर आप और भी लिखना चाहते हैं तो विकीपीडिया पे आपको ईजिली अवेलेबल हो जाएगा। Thank you.